हेलो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम एक एग्जांपल ले रहे हैं एल आर सर्किट पे बेस्ड, जिसमें कि हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। एक केस में रेजिस्टेंस कोई बैटरी के साथ कनेक्टेड नहीं है सीरीज़ में, और एक केस फिर नेक्स्ट इलस्ट्रेशन में देखेंगे कि अगर रेजिस्टेंस बैटरी के साथ सीरीज़ में कनेक्टेड है तो इनका एनालिसिस या इनका सॉल्यूशन कैसे डिफरेंट हो जाता है। तो इस सिचुएशन में when no resistance is connected in series with the battery, आप देख सकते हैं कि इस बैटरी के साथ एक टू एल और आर लगा हुआ है और एक एल और आर लगा हुआ है कॉम्बिनेशन, और ये दोनों पैरेलल में हैं और बैटरी के साथ सीरीज़ में कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं है। ऐसे केस में बच्चों बिल्कुल सिंपल होता है, आप क्या करिए, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए। एक इसके साथ टू एल एंड आर इसको अलग कनेक्ट कर दीजिए, जो पैरेलल में रेजिस्टेंसेस कनेक्टेड हैं एल और आर का कॉम्बिनेशन, उसको बैटरी के साथ अलग-अलग कनेक्ट कर दीजिए, प्लस इसी बैटरी के साथ एल और आर कनेक्टेड है। इसका रीज़न ये है कि बिकॉज दोनों पैरेलल में हैं, इसलिए किसी भी ब्रांच में जाने वाला करंट आई वन और आई टू जो इन दोनों ब्रांचेस से जाएंगे वो आई वन और आई टू एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होंगे। तो यहाँ पर करंट आई टू जा रहा है और यहाँ पर करंट आई वन जा रहा है, तो किसी भी इंस्टेंट पर अगर आपको टोटल करंट आई निकालना होगा बैटरी से तो that will be equal to I one plus I two. और जैसे इंडिपेंडेंट इन दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व करते वैसे ही सॉल्व करके current as a function of time आ सकता है। आई वन कितना होता, E divided by R one minus E to the power minus R T divided by L plus I two E divided by R one minus E to the power minus R T divide by L की जगह पर टू एल आ जाएगा। तो आपने बिल्कुल सिंपल सी सिचुएशन है इसमें कि अगर कोई रेजिस्टेंस बैटरी के साथ सीरीज में कनेक्टेड नहीं है तो क्या करना है आपको, जितनी भी ब्रांचेस पैरेलल में कनेक्टेड हैं उन सबको बैटरी के साथ अलग-अलग कनेक्ट करके I one, I two, I three independent जैसे सॉल्व करते सर्किट्स वैसे सॉल्व कर लें और आपको बैटरी से पास होने वाला टोटल करंट आई पता लग जाएगा। I think this is clear, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगले एग्जाम्पल में मैं ये लूँगा कि अगर बैटरी के साथ सीरीज़ में रेजिस्टेंस कनेक्टेड हो तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे। Okay, have a good day.